हेलो फ्रेंट तो आज ही स्टूडिमम कवर करने वाले हैं क्लास 11 की स्नैप्सोर्ट का चैप्टर 6 तगहार्ट ऑफ दा उनली वर्ल जिसके लेका के अमिताप गोस्ट ची एक मरतन्य कस्मीर बरवासी लेका कसी अनुरूत करता था कि उसकी मृत्यू के उपरांत बाद में लेक के लिए ठविए आतव है अमिताप गोस्ट ने अपना वचन निवाते हुए लिखा है जो सब्सक्राबर के लेकर है मिताब अपकर अपने बचनी के लिए पार को लिखा है अब वो व्यक्ति कौनнут है को जिस Iters इस बारे में वह थे रहा उसके माता पिता तो कस्मीर में ही बने रहे पर उसकी सबसे छोटी बेहन सुमिता ग्रूकलिन में एक सिक्छक थी साहिज स्वेम एक कभी तथा सिक्छक थी बहुत मजा किया तथा मिलनसार ज़कती थी लेखक की साहिज से पहली मुलाकात 25 अपरेल 2000 एक में हुई साहिज 14 माह से कैंसर का इलाज करवा रहा था हैनि एक साल दो महीने अक्सर उसकी यादास खेल हो जाती थी फिर भी वह चल फिर रहा था और उसने बताया मैं मरने वाला नहीं हूँ लेखक हैरत में पड़ गया जब उसने उसकी मित्यू के विसय पर बात की लेखक ने उससे कहा नहीं साहिज नहीं तुम ठीक हो जाओगे साहिज सीधे अपनी बात पर आ गया भै बोला जब मेरी मित्य हो जाए तो मैं आसा करता हूँ कि तुम मेरे बारे में एक लेख लिख दोगे साहिज को पहला दौरा जो दौरा पढ़ता है ना कैंसर में भै फरवडी 2000 में पढ़ा फरिक्षणर से पता चला कि साहिज के मस्टिक में एक गाठ है भै मैं हैटन में रह रहा था पर अपनी आस्वास्टता को देखते हुए उसने अपनी बेहन के निकट ही ब्रोकलेन में घर ले लिया चौकि उसको पदा था कि भै अपस्ट नहीं है और उसने सुचा कि मैं अपनी बेहन के पास चला जाओ अब भै अब लेखक के फिलेट से कुछ घर दूर ही रहता था लेखक ने साहित को बचन दे दिया कि वह लिस्टित रूफ से उसके बारे में लेख लिखेगा उसने सारी बाचीत को अपने डायरी में लिख लिया अगले कई बरसों तक जब साहित जीवित रहा वह उससे सम्वेनित हरवात नोट करता रहा साहित की मिर्ट्यू 8 जिसंबर को सांती पूर्वक हो गई लेकप की साहित से अंतिम बार मुलाकाथ 27 अक्टूबर को उसके भाई के घर पर हुई थी साहित को अपनी मिर्ट्यू निकाटाती दिख रही थी पर उसने कोई दुख या उदासी नहीं दिखाई वह सांत तथा संतुष्ट था उसका सबसे बड़ा संतुष्ट यह था कि मिर्ट्यू के बाद यदि कोई जीवन है तो उसमें उसकी भेट उसके पिता यानि बालेस से हो जाएगी लेखक ने साहित की कविताओं का 1997 का संकलन बिना धागर का देश पर उसे मिलने से पहले ही पड़ दका था साहित का जन्म तो स्रीनगर में हुआ था पर भे अपने पड़ाई खेतू दिल्ली के शुद्यालाय में आ गया पर वहां लेखक की साहित से कभी मुलाकात नहीं हुई उनकी मित्ता में मजबूती उस समय आई जब दोनों ब्रूगलन में रहती थे उस समय तक साहित में की दसा गंभीर हो चुकी थी इन दोनों की कुछ कॉमन मित्र थे यानि की जो दोनों के मित्र थे दोनों को रोगन जोस रोगन आरा वेगम तथा किसुर कुमार के गीत पतंद थे दोनों को क्रिकेट में आरुची थी क्रिकेट में कोई मजा नहीं आता था अब दोनों को मुंबई की पुरानी फिल में अच्छी लगती थी वे नियमत रूफ से मिलने लगे समय समय पर अन लेखक भी आकर सामिल हो जाते थे 21 में को लेखक साहित के भाई एकवाल तथा बेहन हिना के साथ साहित को अस्पिताल से लेने गए उसका सर मुड़ा हुआ था जब वेब बॉर्ट छोड़कर निकल नहीं वाले थे कि इस अस्पिताल का परिचारक वहाँ बईये वाली गाले लेकर आ गया साहित में उस पर बैठने से इंकार कर दिया पर उसके घुटने में काम नहीं किया उसने परिचारक से कहा कि मैं सदे भी स्पेनिम की भासा सीखना चाहता था साहित को कस्मीरी खाना तथा मित्रों का जंगट पसंद था एक भी साम ऐसी नहीं जाती थी जब उसके घर पर कोई पार्टी ना हो उसकी इस पसंदगी का कारण था अपनी उदासी से चुटका रहा उसका फिलेट भवन की साथ भी मंजिल पर था बहां से नगर के भवनों से बटा अद्वु छिटिज इस्ट नदी के पार दिखाए दिता था जब उसके फिलेट पर पहुँचने के लिए कोई भी उपर जाता था तो सीडी पर उसे रोवन जोस की फिल्मों के गाने सुनाई पर जाते थे उनकी इतों की धुन सुनाई पर ने लगती थी इस महफिल में सरीफ होने वाले लोग थे कभी छात्र लेकर तथा सगे संबन दी लगभग मित्चू के समय तक साहिट बाच्चीत हतीमजा खाना पीना तता काब्वे पार्ट का केंदर बना रहा एसी ही एक पार्टी में जो एरिजोना में आयुजित की गई थी वहाँ पर साहिट की भेट जेम्स मेरियल से हो गई थी उसी व्यक्ति का साहिट की कभीताओं पर सरवदिक प्रभाव पड़ा साहिट ने अपनी आसनी मेत्यू का जिक्र अपनी एक कभीता में किया था मैं सपना देखता हूँ कि मैं एक मात्र संसार का घाट पर खड़ा हूँ यह उनकी कभीता का टाइटल था या पर पहली लाइन भी कह सकते हैं साहित को कस्मीरी खाना बहुत पसंद था यदि वैप पंडितों की सेलिका बना गया हो उसे सोच समझ कर दुख होता था कि कस्मीरी पंडितों को घाटी छोड़कर चले गए कि कस्मीरी पंडित गाटी छोड़ कर चले गए और अपने साथ साथ अपनी पाक कला भी ले गए उसने इस तत्थ का जेकर अपनी कविताओं में अनेक बाल किया उसकी दूसरी प्रेट चीज थी बेगम अक्तर का गायन बहे प्रत्युर्टत देने में बहुत निप्रोण था बहे लोग प्रिये सिक्षक भी था उसने मेनहार्टन बारुज कॉलेज में सन 2000 तक अध्यापान किया चातर उसकी पूजा करते थी बहे कहता था कि मैं पेन स्टेट में रहकर ही कभी बना अध्यापाग बना तथा प्रेमी बना सन 1999 में बहे उटा यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर निउक्त किया कस्मीर में 20 वी सदी के अंतिम दश्कों में जो हिंसा का दोड़ चला उससे उसे बहुत पूड़ा हुई बहे शुशुद कभी था ना राजनेतिक कभी या फिर और किसी कटर मुसल्मान का जैसा नहीं था साहिद एक उधारवादी तथा खुले दमाग वाला धर्मनिल प्यक्च व्यक्ति था बच्पन में उसने एक वार अपने कमरे में हिंदू मंदिर स्थाफित करने की एक्षा व्यक्ति की थी उसकी मां मुर्तियां ले आई थसा साहिद नेमेत पूजा करने लगे मई में साहिद किसी जरूरी चेक अप के लिए अफितार ले गया उसकी रिपोर्ट साम को मिलनी थी पर समाचार कोई अच्छा ना था डॉक्टर ने उसे जीवित रहने के लिए एक बर्थ या उससे भी कम समय दिया था उसने कहा कि सुदार होने की कोई आसा नहीं है जाहिद मरने के लिए कस्मी जाना चाहता था बाद में कुछ कारणों से उसने अपना विचार बदन दिया भै नौर्थे नमें दफनाए जाने के लिए राजी हो गया अताहा दिसंबर को भै परमात्मा को प्यारा हो गया उससे एक एसा व्यक्ति जो मर चुका है कस्मीर का भै लेखक से पहले अनुरोद करता था कि उसके मृत्यू के बाद लेखक उसके बारे में कुछ लिखे और बहन निम्लिकित लेख यह है अमिताब गोश्ट ने अपना वचन निभाते हुए जो कि लिखा है फ्रेंड्स जिदि आपको या चैप्टर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें जियर करें सबस्क्राइब करें थैंक यू सो मच